फ्रेंट्स ये है Nokia का QWERTY phone Nokia X201 आज मैं इस phone का teardown करूँगा और साथ ही मैं इसका screen replace करूँगा तो चलिए सबसे पहले निकाल लेते हैं इसका back panel फिर निकाल लेते हैं 1020 mAh battery फिर निकाल लेंगे दो T6 screws सारे tools जो मैं use कर रहा हूँ मैं mention कर दूँगा description में फिर निकाल लेंगे इसका front body फिर लगा लेते हैं ये battery और कर लेते हैं इसको on आप देख सकते हैं ये LED lights on हो रहा है बट ये screen नहीं चल पा रहा है फिर निकाल लेते हैं 4 T6 screws और बाहर निकाल लेते हैं इसका motherboard ये रहा 0.3 megapixel VGA camera ये USB slot, ये memory slot ये vibrator, ये SIM slot ये रहा उसका processor फिर निकाल लेते हैं इसका screen with base ये रहा screen ribbon cable जो मुझ से तूट गया था ये रहा screen जो मैं replace करूँगा सारे replacement parts मैं mention कर दूँगा description में ये रहा headphone jack, ये charging slot, ये speaker ये रहा signal points और आप reassemble पर वापस लगा लेते हैं इसका motherboard और इस पुराने screen को replace कर लेते हैं और निकाल लेते हैं ये dead screen और प्लेस कर देते हैं ये steel grill motherboard पर फिर लगा लेते हैं 4 T6 screws और अब लगा लेते हैं 320 to 240 resolution का ये LCD screen और अब लगा लेते है screen ribbon cable और अब इसे चेक कर लेते हैं कि ये screen चल रहा है या नहीं तो लगा लेते हैं इसकी battery and कर लेते हैं इसका power on and yes ये screen चल रहा है and आप करते हैं इसका power down फिर निकाल लेते हैं 1020 mAh battery and लगा लेते हैं इसका front panel and आखिर में दू T6 screws and लगा लेते हैं इसका battery and back cover and कर लेते हैं इसका power on back cover लगाने के बाद complete हो जाता है ये tear down वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो like करें comment करें and channel को subscribe करें तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में